नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष भारद्वाज, आप सभी का हमारे YouTube channel राजभर एक्सप्रेस में हार्दिक स्वागत है। आज हम हैं महाराष्ट्र में और हमारे साथ हैं सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी महाराष्ट्र के महासचिव माननीय श्री HANSRAJ RAJBHAR जी। तो आइए मिलते हैं और जानते हैं उनसे जो बनारस में कल घटना घटी, माननीय ओमप्रकाश राजभर जो सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और माननीय अरविंद राजभर जी के जो शिवपुर विधानसभा से प्रत्याशी हैं और विधानसभा का चुनाव लड़ने के लिए वो पर्चा दाखिला कर रहे थे और अचानक BJP के कुछ अधिवक्ताओं ने जो BJP से मिले जुले हैं और अपना विरोध जाहिर करने के लिए माननीय ओमप्रकाश राजभर और और शिवपुर विधानसभा के प्रत्याशी माननीय अरविंद राजभर जी के साथ जो बदसलूकी किए हैं उन्होंने, तो आइए जानते हैं महाराष्ट्र महासचिव HANSRAJ RAJBHAR जी से कि ऐसा क्यों हो रहा है। हंसराज जी, आपका हमारे YouTube channel RAJBHAR EXPRESS में हार्दिक स्वागत है।
RAJBHAR EXPRESS चैनल को तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूँ। और आज जो वाराणसी में शिवपुर विधानसभा अरविंद राजभर माननीय ओमप्रकाश राजभर के को लेके सब लोग माध्यम पूरे हम लोग पूरा हम लोग का वो गया हुआ था नामांकन के लिए। नामांकन के दरमियान BJP के कोटधारी, काले कोटधारी गुंडे वहाँ पे मौजूद थे। वहाँ के जिला अधिकारी अभिवक्ता थे, वहाँ के बड़ी प्रशासन भी थे, उनके इशारे पे ये सब लोग वहाँ पे थे। जबकि साफ तरीके से वहाँ से वो था कि वहाँ पे तीन से ज़्यादा नामांकन के लिए कोई जा नहीं सकता। लेकिन कैसा है कि वहाँ पे वहाँ वहाँ के प्रशासन के माध्यम उनके वो द्वारा वो लोग काले कोट के गुंडे वहाँ पे मौजूद थे और उस तरीके से उन्होंने पूरा वहाँ का जो माहौल ख़राब किया, गाली गलौज किया, अपना उनको कैसा तिलमिला गए हैं, उनको क्या लग लग रहा है कि अब आज आज वहाँ वाराणसी विधानसभा से नहीं उत्तर प्रदेश से उनका खदेड़ा हो रहा है। अब उनके दिमाग में, दिल में, जहन में तो उन्होंने ये तमाम तरीके के अपने गुंडे छोड़ दिए, जगह जगह बूथों पे छोड़ दिए, जगह जगह नामांकनों पे छोड़ दिए ताकि माहौल को ख़राब किया जाए। ऐसा कुछ नहीं है।
एक सेकंड बताना चाहूँगा, अगर ये हरकत अगर सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के साथ जब हो रही है तो एक नॉर्मल इंसान के साथ क्या हरकत हो सकती है, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
ये निंदनीय है, ये कोई समाज के साथ नहीं होना, कोई मंत्री के साथ होना चाहिए। ये क्या BJP का क्या एक जलाधार ये लोग दिमाग में रखे कि इस तरीके से इनको डरवा दिया जाए, गोली मारने का धमकी दिया जा रहा है। खुलेआम खुलेआम परिसर में, नामांकन परिसर में उनको गाली दिया जा रहा है, नामांकन परिसर में उनको गोली मारने की वो दिया जा रहा है।
एक और बात बोलना चाहूँगा मैं, जय श्री राम के नारे सुनने में आए हैं कि जो वहाँ के अधिवक्ता हैं जय श्री राम का नारा लगाकर ये हरकत की है, तो जय श्री राम का क्या मतलब होता है?
वो जय श्री राम के नाम पे लेके वो BJP के गुंडे हैं, जय श्री राम का नाम लेते हैं और BJP के सारे गुंडे भरे पड़े हुए हैं। वो अपने तरीके से वहाँ उनके इशारे पे काम करते हैं ताकि वहाँ का माहौल ख़राब किया जाए।
तो क्या लगता है आपको कि BJP यहाँ से विधानसभा चुनाव और बनारस से क्या और पूरे उत्तर प्रदेश में क्या BJP आगे आएगी?
BJP बुरी तरह से हार रही है। उत्तर प्रदेश में BJP पूरे बुरी तरह से हार रही है और ये ये चीज़ के लिए स्वयं जो अमित शाह जाके थूक लगा के जो पर्चा बांट रहे थे, उनको पता चल गया है। धरातल पे वो उतरे हैं, थूक लगा के जो पर्चा बांट रहे हैं, उनको नहीं पता। अच्छे अच्छे बड़े बड़े मिनिस्टर उतर गए धरती में, उनको अच्छे से आभास हो गया है कि उत्तर प्रदेश सरकार में हम लोग नहीं रहने वाले हैं। उनको डर हो गया है, कहीं ना कहीं उनको चिंता है कि हम लोग सरकार से बेदखल कर दिए जाएंगे। और सच्चाई यही है, माननीय ओम प्रकाश राजभर का जलाधार इतना बड़ा हो गया है उत्तर प्रदेश में, पूरा हाहाकार मचा के रख दिए हैं। और इसके उनके उनके मनोबल, उनको उत्साह को देखते हुए, उनके कार्यकर्ताओं को उत्साह को देखते हुए उन्होंने उनके BJP के अंदर डर बैठ गया है। कहीं ना कहीं उनके दिमाग में ये चीज़ का डर बैठ गया है कि हम लोग उत्तर प्रदेश से यहाँ से चुनाव हार रहे हैं।
आपसे जानना चाहेंगे ये आखिरकार BJP की हकीकत क्या है?
BJP का हकीकत यह है कि BJP को उत्तर प्रदेश में क्या खदेड़ा हो रहा है, वो डर गई है, उत्तर प्रदेश से डर गई है, ओम प्रकाश राजभर से डर गई है। उनको पता है अखिलेश जी से जिस दिन गठबंधन हुआ है उत्तर प्रदेश में हाहाकार मचा हुआ है। और कैसा है, जिस दिन गठबंधन हुआ उसी दिन से वार BJP का चालू हो गया है। और BJP में जितने भरे पड़े गुंडे हैं उन्होंने अपने तरीके से उनके माध्यम से जगह जगह लगा दिए हैं BJP ने। और BJP का कुछ कार्य नहीं है, BJP क्या माहौल ख़राब करना चाहती है और वो बहुत बुरी तरह, बहुत बुरी तरह BJP का हार है। और BJP के जो गुंडे हैं, BJP के जो गुंडे हैं उनके घर पे बुलडोजर नहीं चलेगा। छोटे समाज के जो है गुंडे उन पे बुलडोजर बुलडोजर चले तो ब्रजेश ब्रजेश सिंह भी हैं, माफिया सुजीत सिंह है, बड़े बड़े लोग हैं वहाँ पे, उनके पे भी चले तब न जाने सर्व समाज सबके लिए बुलडोजर चलाया जा रहा है। योगी जी बोलते हैं कि मैं पूरे देश के लिए काम करता हूँ, ऐसा नहीं है। वो समाज को देखते हुए काम करते हैं, देखते हैं कि जो जिस समाज का गरीब गरीब तबके का माहौल है उसको बिगाड़ने की कोशिश करते हैं, गुंडे को मरवाने की कोशिश करते हैं, उसके घर पे बुलडोजर चलवाने की कोशिश करते हैं और अभद्र तरीके से गाली गलौज उनके जो कार्यकर्ता हैं, उनके गुंडे हैं, और माहौल को ख़राब करने की कोशिश करते हैं। और जो हमारे माननीय ओम प्रकाश राजभर जी हैं, जो उनके ऊपर जो ये लोग तरह तरह का आपत्ति करते हैं, उसमें हमारे राजभर समाज के लोग भी उसमें उनको बोलना चाहिए इस चीज़ पे आगे आके कि इस तरीके का जो अभद्र व्यवहार किया जा रहा है, गाली गलौज किया जा रहा है, निंदनीय है ये।
हंसराज जी, आपसे जानना चाहेंगे, BJP ने लास्ट पाँच साल में क्या काम किए हैं?
BJP ने पूरा लास्ट कुछ भी काम नहीं किया है, पूरे देश में महंगाई किया है, बेरोजगारी किया है और गरीब तबके के लोग लोगों के लिए समस्या खड़ा कर दिया है। पाँच किलो राशन तो उन्होंने दिया, लेकिन उनके घर में जो जो चूल्हा जलता है, जो गैस जलता है, उसका कीमत डबल कर दिए। जो चार सौ का सिलेंडर तो उठा के एक हज़ार कर दिया गया। जो राशन, जो अपने को जो सरसों का तेल हम लोग को मिलता था, गरीबों को मिलता था एक सौ बीस, एक सौ तीस रुपये में, उसको उठा के दो सौ, ढाई सौ कर दिए। तमाम तरीके का महंगाई जो जो उनको चरम सीमा से ऊपर कर दिए। गरीब तबके के लिए बहुत बुरा दिन हो गया है। आज उसका तीन सौ रुपया मजदूरी दिहाड़ी चल रहा है, तीन सौ रुपये में उसका घर परिवार नहीं चल पा रहा है। देश बोलती है एक तरफ कि मैं सबका साथ सबका विकास करूंगी, लेकिन सबका साथ सबका विकास नहीं करती है। सिर्फ पूंजीपतियों का विकास करती है, उनका साथ देती है, उनका विकास करती है। और गरीबों के लिए तो कैसा, अब गरीब मरने के अवस्था में आ गए हैं, क्योंकि जिस हिसाब से महंगाई चरम सीमा पे है, गरीब बहुत बुरी तरह से मरे हैं, उनके ठीक ढंग से परिवार नहीं चला पा रहे हैं।
आज जो ये घटना घटी है माननीय ओम प्रकाश राजभर जी के साथ में, तो ये घटना और भी सभी के साथ घट सकती है, तो आप क्या अपील देना चाहेंगे समाज से?
समाज को देखो, ये तो पहले बहुत गलत चीज़ है जो ओम प्रकाश राजभर के ऊपर जो हमला किया गया, बुरे तरह अभद्र भाषा का प्रयोग किया गया, एक बहुत निंदनीय है। और ये प्रशासन के सामने ही हुआ है, प्रशासन वहाँ पे थी। और राजभर समाज के लिए ये बोलना चाहेंगे हम लोग कि देखिए, राजभर समाज को भी आगे आना चाहिए, जो कि मसीह गरीबों के जो मसीहा हैं हमारे ओम प्रकाश राजभर जी। और वो कैसा है, राजभर में आज जो इतिहास रचा है ओम प्रकाश राजभर जी ने, और गरीबों के हक अधिकार की बात किए हैं, और जो इन्होंने शिक्षा स्वास्थ्य समानता की बात की है, उसको लेके क्या है ना, BJP में डर है। वो जब इस बात को मांग रखते हैं तो उनको कैसा है कि इस तरीके से उनको बुरा लगता है इस बात को कि भाई ये चीज़ को बार बार क्यों कहते हैं। इन्होंने शिक्षा के लिए वो सवाल उठाया, स्वास्थ्य के लिए सवाल उठाया, रोज़गार के लिए सवाल उठाया, सबके हक अधिकार की बात करते हैं और लड़ाई लड़ते हैं। इनको, इनके लिए एक ऐसा है, राजभर समाज को भी आगे आना चाहिए और राजभर समाज को देखना चाहिए कि ऐसा जो हमारा व्यक्ति, हमारा ऐसा नेता है जो देश में, जो कि हमारी आवाज़, हमारे गरीबों की आवाज़ उठा रहा है, उसका साथ और देना चाहिए। क्योंकि आज उनके साथ हुआ है, कल ना कल कभी ना कभी उनके साथ भी ये घटना हो सकती है। और कैसा BJP में भरे गुंडे भरे पड़े हुए हैं और उनके इस बात पे ध्यान रखना चाहिए और गरीबों को इस चीज़ का वो करना चाहिए और माननीय ओम प्रकाश राजभर के हाथों को मजबूत भी करना चाहिए ताकि उनको वोट दे के आगे विकास के रास्ते बढ़े, संविधान तक पहुंचाना चाहिए।
धन्यवाद हंसराज जी आपका, आप हमारे चैनल पे इतना समय दिए।
राजभर एक्सप्रेस पे धन्यवाद सर।
तहे दिल से आपको, आपके चैनल को कि हमारी बातों को दे, देश और दुनिया तक पहुँचाए हैं। जय जय हिंद, जय भारत।
तो ये थे सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी महाराष्ट्र के महासचिव हंसराज राजभर राजभर जी। जी तो आइए मिलते हैं फिर अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।